आज के जमाने में हर किसी को अपने करियर की चिंता बने रहती है जब पढ़ाई पूरी हो जाए तो अच्छी तनख्वा वाली नोकरी का टेंशन बना रहता है नोकरी लग जाए तो उसमें आगे बढ़ने और पर्मोशन कीचिन तक खाये जाती है वही जो लोग बिजनस करते हैं उन्हें मार्केट में अपनी पकड मजबूत बनाने का टेंशन होता है यानि हर इंसान लाइफ में सफलता का स्वाद चखना चाता है लेकिन कई बार बुड़ी किसमत के चलते इसे हासिल करने में काफे दिक्कतों का सामना करना पड़ता है लेकिन आज हम आपको सनी देव के कुछ ऐसे खास उपाई बताने जा रहे हैं जिने करने से आप अपनी पढ़ाई डोकरी और बिजनस में काफी फाइदा मिल सकता है जी हाँ बात करते हैं पहले यानी पढ़ाई के लिए पढ़ाई में अच्छा प्रदशन करने के लिए या फिर अपने दिमाग को शार्प करने के लिए या फिर पढ़ाई में आपका मन नहीं लग रहा है ऐसे में जिन बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता या जिनक प्रतिमा से होकर नीचे गिरने लगे तो उसे अपने हाथों की उंगलियों में ले ले अब उस तेल को एक काले धागे में चुपढ़ ले मतलब लगा ले इसके बाद इस काले धागे को हाथ में बांद ले अब वही मंदिर में बैठ कर अनि देव से एक्जाम में अच्छे अ नौकरी के लिए यदि आपकी नौकरी नहीं लग रही है या आप इसमें प्रमोशन चाहते हैं तो आप हर सनिवार उठने के बाद इसनान कर सनिदेव की आरती करें इसके बाद पीले पके हुए चावल कोवो को खिला दें साथी इस दिन सनिदेव के नाम का वरत भी रखें और किसी भी प्रकार के नशे का सेवन ना करें यह उपाय आपको साथ सनिवार तक लगतार करना होगा ऐसा करने से आपको अच्छी नौकरी और प्रमोशन दोनों मिलेगा वहीं बात करते हैं आकरी यानी बिजनस के लिए जो लोग नया बिजनस स्टार्ट अप करने जा रह और इसकी कुम कुम और चावल से पूजा करें इसके बाद इस गोड़े की नाल में काला धागा बांदे अब इस धागे की सायता से इस नाल को अपने बिजनस पर पूर्व या उत्तर दिसा में लटका दे साथ ही हर सनिवार अपनी दुकान या ओफिस में सनिदेव के नाम क तेल का दीपक अवस्य जलाएं आपका बिजनस इस से चलने लगेगा और साथ ही तरक्की भी मिलेगी नैशनल स्पिक्चोल से एरानी की रिपोर्ट